अब देखिए माहौल जो है पूरा बन चुका है। तेईस और चौबीस वाला जो डेट है सचिवालय सहायक वाला, वो पूरी तरह से समझिए कि लगभग फिक्स है। अब इसमें मैं कारण बता रहा हूँ आपको। देखिए यहाँ पे न्यूज़पेपर से लेकर के हर जगह इसका माहौल गर्म हो रहा है, ठीक है। अब ये मत दिमाग में बैठा करके रखिए कि इसका एग्जाम डेट टलने वाला है। यहाँ पे लगभग आठ लाख लोग परीक्षा देंगे, क्योंकि आपको पता होगा दोस्तों दस लाख लगभग आवेदन इसमें हुए हैं, तो आठ लाख लगभग तो परीक्षा देंगे ही। आपका डेट वही रहेगा। एडमिट कार्ड कब आएगा? अब सवाल यह है कि बिहार सचिवालय सहायक वाला जो सी जी एल थ्री वाला परीक्षा होने वाला है, इसका एडमिट कार्ड कब आएगा? सात दिन पहले। न्यूज़पेपर में भी आपने देखा सात दिन पहले, तो आप कह सकते हैं बारह से पंद्रह महीने पहले ही बोला है कि बारह से पंद्रह के बीच में आपका एडमिट कार्ड ये जारी कर दिया जाएगा। तो अब इसको लेकर के कंट्रोवर्सी जो है कि अब आपका डेट पोस्टपोन होने वाला या कुछ भी, तो इस तरह की चीज़ें बहुत ही कम इसकी आशंका रह गई है, क्योंकि हमने कॉन्फ्रेंस वगैरह हुआ, प्लस में आपको न्यूज़पेपर में भी अपडेट कर दिया, तो माहौल तो पूरा बन रहा है। BSSC पूरी तरह से इस पर सचेत है इसको लेकर के। या ऐसा नहीं है देखिए दोस्तों कि यहाँ पे वो मतलब हाथ पे हाथ धर के बैठे हुए हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है, वो पूरी तरह से सक्रिय है। सेंटर अलॉटमेंट से लेकर के पेपर तैयार करने की पूरी प्रक्रिया कर ली गई है। अब ये चीज़ें अलग है कि हमारे सामने ये ओपनली नहीं किया गया, लेकिन सारी प्रक्रियाएं हो चुकी है। तो ये अब ये टलने वाला देखिए हमें हमारे लिहाज से तो नहीं लग रहा है कि टलेगा, क्योंकि ऑलरेडी इस पर बहुत काफ़ी डिस्कस हो चुका है कि होगा नहीं होगा, होगा नहीं होगा, बहुत सारे लोगों के मन में कन्फ्यूजन रह रहे हैं। तो ये अब टलने वाला नहीं है, लेकिन बहुत बड़ी संख्या में दोस्तों इसमें यहाँ पे एग्जाम देने वाले लोग हैं, लगभग में सात से आठ लाख लोग यहाँ पे परीक्षा देंगे। और यहाँ पे दो हज़ार एक सौ सतासी पद है, ठीक है। तो बारह हज़ार लगभग मेंस के लिए ये सिलेक्ट करने वाला है। तो ये बिहार कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा परीक्षा लिया जाने वाला है। ग्रेजुएट लोग दोस्तों जितने भी स्नातक लोग थे वो अप्लाई किए थे। तृतीय स्नातक परीक्षा इसको कहा जाता है सी जी एल थ्री, ठीक है। और ये बिहार सचिवालय सहायक का परीक्षा है जो कि 23 और 24 December को ये तय किया गया है और उसी डेट को दोस्तों होने वाला है। ये पूरी तरह से लगभग लगभग फाइनल हो चुका है। तो अब तैयारी में दोस्तों ध्यान दीजिए, अब इस आप उम्मीद में मत रहिए कि आपका डेट टलने वाला है। बाकी अब तो ऊपर वाला जाने क्या होगा। अभी तो जो जिस तरह से माहौल बन रहे हैं, जिस तरह से चीज़ें देखने को मिल रही है, उससे तो यही लग रहा है कि आपका एग्जाम उसी तारीख को होगा। न्यूज़ में भी आ रहा है, कॉन्फ्रेंस भी हुआ, दो तीन जगह से और भी देखने को मिला, मतलब पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिल रहा है कि एग्जाम होगा। तो कैसे बोल दे कि नहीं होगा, किस बेस पे बोले कि नहीं होगा, बताइए। न्यूज़ में भी देखा कि आया था, कॉन्फ्रेंस हुआ, तो अभी निगेटिव रिस्पॉन्स तो आ नहीं रहा है ना, तो किस बेस पे बोले कि नहीं होगा? तो बेस जो है ना वो पॉजिटिव आ रहा है रिस्पॉन्स, इसी के वजह से हम बोल रहे हैं कि आपका उसी तारीख को, और नोटिस ऑलरेडी निकला हुआ है, नोटिस में दिया गया है, तो एक बार डेट एक्सटेंड कर गया है।